सभी लोगों को जय हिंद। आज के वीडियो में 15 लाख रुपए मिलेंगे भारतीय सेना के जवानों को, जिन्होंने, जिनके पास आ, मेडल हैं। जी, ये मेडल हम आपको बताएंगे कौन-कौन से आपके पास मेडल होने चाहिए 15 लाख रुपए के लिए, और, और इसके लिए क्या-क्या शर्तें हैं। तो भारतीय सेना ने पूर्व सैनिकों को जो आर्थिक लाभ से जुड़े दावे पर इस पर स्पष्टीकरण जारी किया है आ, कि और 1965 और 71 की जंग लड़ने वाले पूर्व सैनिकों को 15 लाख रुपए देने की बात कही है। साथ ही जिनके पास आ, कुछ मेडल हैं, वो मेडल होने पर उन्हें भी 15 लाख रुपए की धनराशि दी जाएगी। और 1965 और 1971 के युद्ध में भाग लेने वाले पूर्व सैनिकों को 15 लाख रुपए दिए जाएंगे। रक्षा मंत्रालय के तहत काम आने जो देश की सेवा करने वाले पूर्व सैनिक कल्याण विभाग की तरफ से पेंशन और अन्य लाभ से जुड़े लाभ स्पष्ट किए हैं। 15 lakh rupees get no that truth, इसके बारे में पूरा वीडियो देखे, ज-, पूरी जानकारी इस प्रकार है। यह है युद्ध से सम्मान। इन दिनों भारतीय सेना में एक पत्र की जोरों पर चर्चा है। इस पत्र में 1965 और 71 में पाकिस्तान के खिलाफ हुई जंग में हिस्सा ले चुके पूर्व सैनिकों को 15 लाख रुपए की आर्थिक मदद की बात कही गई है। यह राशि युद्ध सम्मान योजना के तहत दिए जाने की बात कही गई है। और इस पत्र, वहीं यह पत्र पूर्व सैनिकों के बीच तेजी से वायरल हो रहा है और कुछ लोग इस पत्र को आ, आ, लेकर के जो है इसकी सच्चाई जानने के लिए सैनिक कल्याण बोर्ड के चक्कर भी लगा रहे हैं और कई बोर्डों पर कर्मचारियों ने बाकायदा नोटिस लगाकर इस बारे में जानकारी के लिए कहा है। और अमर उजाला ने भी इस पत्र की सच्चाई जानने के लिए सेना से संपर्क किया। हमने अमर उजाला पेपर पढ़ते हैं, जहां इस पत्र के बारे में कई जानकारियां निकलकर सामने आई।
इस पत्र में लिखा गया है कि युद्ध सम्मान योजना के तहत पूर्व सैनिक कल्याण विभाग जो डीएसडब्ल्यू है, रक्षा मंत्रालय ने 1965 और इकहत्तर की जंग में सक्रिय तौर पर शामिल होने वाले पेंशनर और नॉन पेंशनर सैनिकों के बारे में जानकारी देने को कहा है। 8 अगस्त को जारी इस पत्र में ऐसे पूर्व सैनिकों को 15 लाख रुपए आर्थिक सहायता देने की बात कही गई है। और राज्य सैनिक कल्याण बोर्ड से 1965 और 1971 की जंग में हिस्सा लेने वाले emergency commission officer, short service commission officer, regular commission officer, civilian person और पर्सनल ऑफिसर रैंक के बारे में जानकारी मांगी गई है। और इसमें पता चला है कि इसमें जो रिकॉर्ड जो है पूरी तरह मेंटेन नहीं है। पत्र में कहा गया है कि 1965 और 1971 की लड़ाई में जिन लोगों को समर स्टार, अब ये मेडल के बारे में जानिए कौन सा समर स्टार होता है, ये समर स्टार और पूर्वी स्टार और पश्चिमी स्टार जिनके पास मेडल है उनके बारे में जानकारी एकत्र की जाए। और इस पत्र के साथ जो है जो ये 29 मई 2024 का ये लेटर एक पत्र संलग्न है। इस पत्र में जो मंत्रालय के एक पुराने 26 सितंबर 2022 का हवाला देते हुए, उसका जवाब देते हुए पूर्व सैनिक कल्याण विभाग ने लिखा है कि उसके पास 1965 और इकहत्तर की लड़ाई में हिस्सा लेने वाले जो personnel below officer rank PBORS और रेगुलर कमीशन ऑफिसर के बारे में यहाँ पर ज़्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है, क्योंकि उस समय पूरी सेना जंग में कूद गई थी और कोई ज़्यादा रिकॉर्ड मेंटेन नहीं किया गया था। वहीं उससे कई पीबीओआर रेगुलर कमीशन ऑफिसर से मुलाकात की है और युद्ध सम्मान योजना के तहत फायदा देने की मांग की गई है। पूर्व सैनिक कल्याण विभाग ने आगे लिखा है कि युद्ध सम्मान योजना के तहत अगर विभाग ने दोनों लड़ाइयों में हिस्सा ले चुके emergency commission officer, short service commission officer और समर सेवा स्टार जिनके पास है पूर्वी स्टार, पश्चिमी स्टार मेडल से जो सम्मानित जवान हैं और ऐसे लोगों को एक मुश्त पंद्रह लाख रुपए की रकम देने का फैसला करती है। तो इसमें असम राइफल भी जो ने भी जो बंगला, जो पश्चिम, जो पश्चिमी स्टार जो बहुत सारे लोगों के पास जो ये ये मेडल हैं तो ऐसे लोग भी अपने हेडक्वार्टर से हमें आ, मतलब अपने जानकारी प्राप्त करनी है। तो इन लड़ाइयों में जो शामिल होने वाले इन पदकों में जो शामिल है पेंशनर और non pensioner P O P B O R और रेगुलर कमीशन ऑफिसर दूसरे लोग आकर आ, इसमें जो है मांग कर रहे हैं जिससे विभाग में जो है इसके बारे में छानबीन चल रही है। भारतीय सेना की जो लिटिगेशन जो ब्रांच यानी जज एडवोकेट जनरल की सलाह का जिक्र करते हुए लिखा कि सरकारी संस्थानों से पेंशन ले रहे सैन्य कर्मियों को इस प्रस्ताव में शामिल किया जाए। अब किन लोगों को इसका लाभ मिला मिलेगा? आ, वहीं जब सेना ने इस पत्र की सच्चाई जानी तो सूत्रों ने इसकी पुष्टि की। उन्होंने कहा कि जिला सैनिक कल्याण बोर्डों ने उन्नीस सौ इकहत्तर और पैंसठ की जंग में हिस्सा लेने वाले emergency commission officer, short service commission officer, Samar Seva star, पूर्वी स्टार तथा पश्चिमी स्टार मेडल से जो सम्मानित लोग उनके आश्रितों के बारे में जानकारी जिनके तहत मांगी गई, जिनके तहत ऐसे कर्मियों या उनके आश्रितों को पंद्रह लाख रुपए देने का प्रस्ताव रखा गया है। इसके लिए उन परिवारों का डेटा डाटा जुटाया जा रहा है। सूत्रों ने बताया कि युद्ध सम्मान योजना के तहत मिलने वाले पंद्रह लाख रुपए की एक मुश्त रकम उन्हीं लोगों को मिलेगी जिन्हें किसी तरह की कोई आ, आ, पेंशन नहीं मिल रही है। इसके अलावा इस योजना का जो लाभ रेगुलर कमीशन अफसर को अफसरों को नहीं मिलेगी। इस योजना के लाभार्थियों को लेकर सेना के अलावा नेवी हेडक्वार्टर और एयरफोर्स हेडक्वार्टर से भी जानकारी मांगी गई है। हालाँकि योजना के लागू होने को लेकर कोई समय सीमा या कम पैसा मिलेगा इस बात की कोई जानकारी होने से इनकार किया गया है। सरकार क्यों नहीं कर रही publicity? Retired colonel Sudhir Kumar Chaudhary का कहना है कि इस योजना का लोगों को बेहद कम जानकारी है। वो कहते हैं कि हालात यह है कि कई पूर्व सैनिक जिला सैनिक कल्याण बोर्ड पहुँच रहे हैं, लेकिन उनके पास इसको लेकर सूचना कहीं कहीं पर सूचना नहीं है और यहाँ तक कि कई जगहों पर बोर्ड आ, भी लगा दिया है कि इसकी जानकारी यहाँ पर नहीं है। तो ये लेटर जब आर्मी हेडक्वार्टर से जारी किया गया जो रक्षा मंत्रालय, तो ये डेफिनेटली जो है आ, वहाँ पहुँचना चाहिए। सोल्जर बोर्ड जो जिला सैनिक कार्यालय तक पहुँचना चाहिए, कई जगह ये नहीं पहुँचा है। तो वहीं युद्ध सम्मान योजना का लाभ पाने के लिए पूर्व सैनिकों को अपने दस्तावेज जैसे discharge book, PPO, Aadhaar card, PAN card, bank खाते की पासबुक और की कॉपी और पिछले पाँच वर्ष की आयकर रिटर्न, वर्तमान में उनका व्यवसाय, वार्षिक आय का ब्यौरा, प्रॉपर्टी इत्यादि का दस्तावेज संलग्न भरकर पूर्ण व्यवसाय विवरण सहित ये कहा गया है कि अपने रिकॉर्ड कार्यालय, जो कि अपने रिकॉर्ड कार्यालय को सीधा भेजा, भेजना चाहिए। तो सोल्जर बोर्ड, कई सोल्जर बोर्ड आ, ऐसा कह रहे हैं, जैसे असम राइफल है तो असम राइफल का सोल्जर बोर्ड से काम होता नहीं, तो सीधे जिनके पास भी ये मेडल है असम राइफल के लोग, जो एमओडी के लोग हैं पूरी तरह एमओडी कमांड में, वो लोग तो अपना जो है रिकॉर्ड को भेजेंगे, लेकिन असम राइफल के लोग जिनके पास भी है वो जो है डायरेक्टर जनरल जो pension grievance cell record branch Shillong को भेजें। तो और अपने वो मेरे पास ये है करके पूर्वी स्टार याद रखिए, फिर भी पूर्वी स्टार, पश्चिमी स्टार, और एक स्टार मैंने और बताया था वीडियो में, आप देख लीजिएगा। और तीन टाइप के ये मेडल हैं, ये तीन मेडल, ये तीन में से एक भी मेडल किसी के पास है तो वो इस पंद्रह लाख रुपए का हकदार है। तो अपने दस्तावेज भेजें। हालांकि बहुत सारे लोग इसमें उन्नीस सौ पैंसठ इकहत्तर के बाद तो आ, ये पचास साल से भी ज़्यादा हो गए हैं और निश्चित तौर पे अधिकतर लोग तो इसमें एक्सपायर्ड हो गए होंगे, लेकिन बहुत सारे लोग जीवित होंगे। फिर भी जो एक्सपायर्ड हो गए उनके जो पेरेंट्स हैं, घर वाले, उनके जो परिवार है, उनके बच्चे हैं, उनके नाती पोते हैं, वो, वो इसकी छानबीन करें और अपने रिकॉर्ड ऑफिस को ये डॉक्यूमेंट यथाशीघ्र भेजें और वहाँ से फ़ोन द्वारा अपने अपने record office head DG headquarter से और record pension grievance cell record officer से इसकी पूरी जानकारी लें। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।